इंडिया वर्सिस सिंग्लेंड के बीच खेले जा रहे पांचवे टेस्ट मैच के पहले दिन के खेल में बहुत कुछ घटा मैदान पर जहां रिशब पंद का दमदार शतक देखने को मिला तो विराट कोली की एक और फ्लोक पारी जी हाँ आप सभी को बता दे कि भारती फैंस को एक और बड़ा जटका लगा कप्तान रहे पूरव यहाँ पर विराट कोली इस बार भी नाकाम रहे पहली पारी में ऐसा होता हुआ नहीं दिखा विराट कोली यहां सिर्फ 11 रन बना पाए इस दोरान उन्होंने 19 गेंदे खेली जबकि दो चोके भी जमाए थे लेकिन आपको बता दे जो उनका विकेट गिरा वो बहुत ही कह सकते हैं रोचक तरीके से गिरा विराट कोली को इंगलेड की युवा बॉलर मैथ्यू पोर्ट्स ने आउट किया 23 साल के मैथ्यू पोर्ट्स ने हाल ही में खत्मुई न्यूजिलेंड के खिलाब टेस्ट सिरिज में डेब्यू किया था तीनी टेस्ट मैच खेले थे इनका ये चोतरी टेस्ट मैच था करियर का और विराट कोली जैसे बले बाज का विकेट लेना तो जश्न मनाने का एक मोका था विराट कोली जितनी देर क्रीस पर रहे वे अच्छे टश में दिख रहे थे उन्होंने लेक साइड में दो चोके भी जड़े लेकिन मैथ्यू पोर्ट्स की बोल पर उनका इंसाइड एज लगा और विकेट्स की गिल्लिया उड़ गई जी हाँ बहुत वहतरिन बहुत कंफ्यूज भी नज़र आ रहे थी कि खेलू की छोडू खेलू की छोडू लेकिन अचानक से बल्ले की एज पर लगते वे विकेट पर गेंद लग दी पांच मैच की इस टेस्ट सीरीज में विराट कोली के लिए रनों का सूखा ही रहा उन्होंने अभी तक इस सीरीज में पांच टेस्ट मैच में सिरिप 239 रन मनाए विराट कोली के नाम इस टेस्ट सिरीज में एक भी शतक नहीं जबकि दो अर्दे शतक उन्होंने जड़े हैं और अब भी तक आपको बता दे पिछले तीन सालों से विराट कोली के रनों का सूखा ही चल ला है करीब 27 से 30 एवरेज की बीच यहां पर बल्लेबाजी कर रहे हैं यह वो बल्लेबाजी जिसका तीनों फोर्मेंट में ओसत पचास से उपर कर रहता है लेकिन मैथ्यू पॉर्ट्स ने जो उनका विकेट गिरा है बहुत मुसीबत में आ चुकी हाँ पर टीम इंडिया लेकिन उसके बाद रिशाप पंत ने 111 गेंदों में 146 रन की पारी और जडेजा ने एक अरदिशत की पारी खेल कर टीम इंडिया को मुसीबत से उबारा पहले दिन की खेल की समाफ्ती के बाद टीम इंडिया कर स्कोर 338 रन साथ विकेट के नुपसान पर है विराट कोली को यहाँ पर सेकंड नेनिंग में मुखा मिलेगा लेकिन क्या सेकंड नेनिंग में विराट कोली रिशप पंत की तरह खा बलकुल गजब की बल्लेबाजी क करश तक लगा पाएं गया रही बहुत लंबे समय से इंतिजार है और ऐसे में रोहिश शर्मा केल दाहुल और अजिंका रहने जैसे बल्लेबाजों की गयर मौजूदगी में चेतेसवर पुजार और विराट कोली जैसे बल्लेबाजों की मेहनत बढ़ जाती है पुजारा भी सिर्फ चालिस गेन में 13 रन ही बना पाई इस मकाबले में नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स की रिपोर्ट